नमस्कार, मैं सब्यसाची फिर से आज न्यू टॉपिक के साथ, जो कि है आज LibreOffice Impress में आज हम लोग जानेंगे file menu के बारे में और home menu के बारे में कि home menu में क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं और हम लोग कैसे यूज़ करते हैं home menu और file menu को कैसे यूज़ करते हैं। तो पहला हम लोग तो आज देखेंगे कि यहाँ पर जैसे आप एक पीपीटी देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने एक रेफरेंस के तौर पर एक पीपीटी लिया है जो आप अभी देख पा रहे हैं। यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर कुछ भी लिखा हुआ है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, होम जो आप यहाँ पर टैब देख पा रहे हैं लिब्रे ऑफिस में, इस टैब के ज़रिए हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं। जैसे हम लोग इस, हम लोग ने सिलेक्ट कर, यहाँ पर सिलेक्ट करके इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, जैसे हम लोग कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, फिर यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं, किसी जगह पे कॉपी करने के बाद पेस्ट कर सकते हैं। न्यू पेज यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे न्यू पेज अगर करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका न्यू पेज आ गया। तो अगर इसको अगर डिलीट करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। जैसे आप डिलीट स्लाइड करेंगे तो फिर आपका आ जाएगा वही। तो ये न्यू पेजेस यहाँ से आ सकती है। इसके बाद आता है डुप्लीकेट पेज, जो आपका सेम पेज है इसका एक डुप्लीकेट पेज बना देगा। डुप्लीकेट पेज का मतलब देखिए ये आपका तो जो पेज पहले से था अब वही पेज आपका देखिए दोबारा आ चुका है। तो आप यहाँ पर जो आप अभी देख पा रहे हैं ये डुप्लीकेट पेज होता है। तो यहाँ पर इसे भी हम लोग डिलीट कर सकते हैं, यहाँ से डुप्लीकेट कर सकते हैं, इसे डिलीट पेज कर सकते हैं यहाँ पर, जो कि होम में आपको ये मिलता है। इसके बाद आता है आपका slide, slide layout. Slide layout का मतलब होता है कि आपका जो लेआउट है वो किस तरीके का लेआउट होगा। जैसे आप इसको चेंज कर सकते हैं तो आपका ऐसा आपको दिखेगा। अगर आप नॉर्मल अगर स्लाइड करेंगे तो जैसे आपका था वैसे आपको दिखेगा नॉर्मल। तो यहाँ पर जैसे मैंने तो चेंज किया, तो इसके लिए पहले मैं जैसा था वैसे ही कर देता हूँ। ये आपका पहले जैसा था। ये क्या होता है, अंडू और रिडू। अंडू का मतलब होता है जो आप, आपका जो प्रीवियस स्टेप में जो था उसी को अंडू बोलते हैं। रीडू का मतलब होता है कि जो आपने किया हुआ था, आपने नेक्स्ट जो किया हुआ है वो सेव होता है, तो उसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका क्लोन, कि आपने जो भी आपने बनाया हुआ है, जैसे आपने सिलेक्ट किया तो इसके बाद इसका क्लोन कर सकते हैं, मतलब कि आपको कॉपी करके सेम एज इट इज़ जितना चाहिए उसका क्लोन बना सकते हैं। तो ये हो गया क्लोन। इसके बाद आते हैं क्लियर। क्लियर का मतलब होता है कि डिलीट करना, कि आप इसको डिलीट कर सकते हैं। जैसे क्लियर करेंगे तो आप यहाँ पर देखिए आपका नॉर्मल जैसा था वैसे हो गया, तो आ, ये चेंज हो जाएगा। इसके बाद आते हैं आपका देखिए बोल्ड। आप बोल्ड कर सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद इसे बोल्ड कर सकते हैं, तो ये आपका बोल्ड हो गया। इसके बाद आप क्या और क्या क्या देख सकते हैं, जैसे आपका यहाँ पर क्या बहुत सारा आपको यहाँ पर फॉन्ट मिलेगा कि आप जैसे चाहे चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए आपने चेंज कर दिया तो यहाँ पर ये टेक्स्ट का जो आपका फॉन्ट है वो चेंज हो जाता है। ये आपका अंडरलाइन होता है कि आप अंडरलाइन कर सकते हैं। आई का मतलब होता है इटैलिक, कि आपका इटैलिक हो जाएगा, जो भी आपने सिलेक्ट किया हुआ है उसे इटैलिक आप कर सकते हैं। तो ये आपका इटैलिक हो गया। अगर आप नहीं चाहते हैं अंडरलाइन तो आप हटा सकते हैं। तो ये होता है तरीका। तो यहाँ पर मैं इस चीज़ को फिर से आपको दिखाना चाहूँगा क्योंकि वहाँ पर थोड़ा सा ग्लिच आ रहा था उसमें।
और यहाँ पर फिर से इस चीज़ को मैं ओपन करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग यूज़ करते हैं इस चीज़ को। तो यहाँ पर आप इसके बाद आता है आपका, मैंने यहाँ तक आपको बताया, इसके बाद आता है स्ट्राइक थॉट्स आता है कि इसके ज़रिए क्या कर सकते हैं हम लोग, आ, हम लोग चेंज कैसे कर सकते हैं। जैसे स्ट्राइक थॉट आता है तो मतलब इसको आप जो भी लिखा हुआ इसके ऊपर हम लोग क्रॉस करके लिख सकते हैं कि ये गलत है, तो यहाँ पर हम लोग ऐसे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आता है कैपिटल टॉगल शैडो, इसका मतलब होता है कि आपका जो लिखा हुआ है उसको कैप्स में आपका कर देगा। इसके बाद आता है एवी कैरेक्टर सेट स्पेसिंग, जिसमें आपका स्पेस होता है, आपका टाइट स्पेस या फिर नॉर्मल हो गया, या फिर लूज कर सकते हैं, या फिर आपका जो लेटर्स है उसमें कितना ज़्यादा गैप रहेगा या फिर गैप नहीं रहेगा, ये चीज़ हम लोग यूज़ करते करते हैं। जैसे वेरी टाइट है अभी, मतलब यहाँ पर आपका जो वर्ड है उसके बीच में आपका डिफरेंस नहीं है, गैप नहीं है। इसके बाद आते हैं हम लोग कलर कर सकते हैं, जो भी है हम लोग चेंज कर सकते हैं कलर, जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं लाइन में कलर, या फिर अगर टेक्स्ट में कलर करना है तो हम लोग टेक्स्ट में भी कलर कर सकते हैं कि यहाँ पर टेक्स्ट कलर हो गया आपका, जो भी ब्लैक कलर में था वो चेंज हो गया। इसके बाद आते हैं आपका इंक्रीज फॉन्ट कर सकते हैं कि आपका फॉन्ट जो है उस फॉन्ट को आप चेंज करके आप देख सकते हैं कि आपका क्या फॉन्ट है उसमें। इसके बाद और क्या क्या आता है आपका home menu में, जैसे डिक्रीज कर सकते हैं फॉन्ट को, इंक्रीज कर सकते हैं। ये होता है अलाइनमेंट। अलाइनमेंट का मतलब होता है कि कैसे आप, जैसे यहाँ पर जस्टिफाई किया हुआ है, मतलब कि ये इक्वल किया हुआ है। अगर लेफ्ट करेंगे तो ये लेफ्ट हो गया, मिडिल में करेंगे तो ये सेंटर हो गया, अगर राइट लेफ्ट में करेंगे तो इस साइड ये हो गया, अगर अप में करेंगे तो ये अप ऊपर की तरफ ये दिखाता है, क्योंकि यहाँ पर हमने उतना ही यहाँ पर लिया हुआ है। तो अगर इसको अगर बड़ा कर देते हैं तब आपको ये पता चलेगा कि इस चीज़ को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं। तो होम में हम लोग ये सारी चीज़ें को यूज़ करते हैं। इसके बाद आते हैं नंबरिंग, कि हम लोग इसे नंबरिंग कर सकते हैं कि देखिए यहाँ पर एक नंबर आ गया, सेकंड अगर लिखेंगे तो फिर टू आ जाएगा। अगर वही चीज़ यहाँ पर देखिए यह स्पेसिंग है कि ये जो बीच में जो स्पेसिंग है वो वन सेंट वन का यहाँ पर गैप है, अगर उससे ज़्यादा का स्पेसिंग चाहिए तो देखिए आपका ज़्यादा स्पेसिंग आ गया। तो ये स्पेसिंग का होता है। यहाँ पर स्पेसिंग कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, और यहाँ पर कस्टम लाइनिंग भी कर सकते हैं कि इसका जो लाइनिंग है वो कम भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद आते हैं आपका टेक्स्ट बॉक्स, आप टेक्स्ट बॉक्स लेके आप वहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद आता है ये आपका सारा जितने भी टाइप का कर्व हो गया, जो भी जितने भी आपका शेप्स होता है, ये सारे शेप्स इसके अंदर होती है। तो आपका लाइन होता है कि आप कौन सा लाइन लेना चाहते हैं, जैसे आप लाइन लेके एक जगह से आप लेके उसको बढ़ा सकते हैं, जैसे ऐसे आप लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका। इसके बाद और क्या क्या कर सकते हैं, कलर इसमें डाल सकते हैं, जैसे कोई भी आप चाहे तो इस लाइन के ऊपर कलर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर कलर फिल भी कर सकते हैं, जैसे कि कलर यहाँ पर फिल करना है तो फिल कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं आप इसको स्लाइड को, स्लाइड को आप ये क्या कर सकते हैं, इसको आप इसको स्टार्ट करके आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका स्लाइड शो कैसा दिख रहा है आपको। तो यहाँ पर आप ऐसे आप इसको देख सकते हैं कि आपका कैसा दिख रहा है। तो ये हो गया आपका एक एक्सटेंशन कि आप कैसे देख सकते हैं। तो ये ये हो गया होम का प्रॉपर्टीज़, जिसमें आप शैडो होता है, आउटलाइन होता है। आउटलाइन का मतलब होता है जो भी लिखा हुआ है उसका आउटलाइन कैसा होगा, उसका साइड में आपको कैसा दिखेगा। तो ये आपका होम में ये सारी चीज़ें जो यहाँ पर दी हुई थी वो होम बटन में यहाँ पर दी हुई रहती है। Upper case, lower case. Upper case का मतलब जो भी लिखा हुआ है वो अपर केस में आपको दिखेगा। अगर लोअर केस करेंगे तो फिर लोअर केस में दिखेगा। तो यहाँ पर आप जैसे चाहे चेंज कर सकते हैं। एवरी वर्ड को आप कैपिटल वर्ड में अगर करना चाहते हैं कि ऊपर का जो पहला वर्ड है वो वो कैपिटल में आपको दिखेगा, जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसके बाद आता है पैराग्राफ आता है, आपका कैरेक्टर आता है। अगर फाइंड करना चाहते हैं या फिर रिप्लेस करना चाहते हैं कोई वर्ड को, यहाँ से आप कर सकते हैं। ये तो हो गया होम की बात। अब चलते हैं फाइल में कि फाइल में हम लोग क्या कर सकते हैं। फाइल में देखिए, फाइल में क्या क्या ऑप्शन आता है। पहला तो न्यू, क्या आप डायरेक्टली आप ये सारे जैसे आपका स्प्रेडशीट है, presentation है, ड्रॉ है, फॉर्मूला है, ये सारे को आप इनहेरिट कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर खोल सकते हैं डायरेक्टली। तो ये इसका यहाँ पर ऑप्शन है। इसके बाद ओपन करने, ओपन या ओपन का मतलब होता है यहाँ पर जितने भी आपके यहाँ पर पीपीटी या फिर Impress यहाँ पर होंगे या फिर आपका जो presentation होंगे वो यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें। तो ये हो गया आपका फाइल में। इसके बाद आता है ओपन रिमोट। रिमोट का मतलब होता है आप किसी को अगर रिमोट पे अगर लेना चाहते हैं तो ये रिमोट का आपको दिखाता है। तो ये तरीका होता है। इसके बाद आते हैं आपका और क्या क्या आता है, क्लोज। तो मतलब है ये आपका जो भी आपका presentation चल रहा है वो presentation को क्लोज करने के लिए क्लोज यूज करते हैं। इसके बाद आते हैं विजार्ड, जो कि आपका लेटर हो गया, फैक्स हो गया, एजेंडा हो गया, ये आपका डॉक्यूमेंट कन्वर्टर हो गया, यूरो कन्वर्टर हो गया। आपको दिखेगा जो भी आप लिखेंगे, जो भी आप नंबर लिखेंगे वो नंबर को आप चेंज करके दिखाएगा। इसके बाद आता है टेम्पलेट, कि आपका ओपन कितने सारे टेम्पलेट्स है वो टेम्पलेट को बाहर से भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो आपका उसमें दिया हुआ है टेम्पलेट वो सारे टेम्पलेट भी आपका सेव जो टेम्पलेट है वो सारे टेम्पलेट भी आप दे सकते हैं। जैसे आपका माई टेम्पलेट हो गया, बिजनेस हो गया, जैसे भी आप चाहे चेंज कर सकते हैं। जैसे बिजनेस हो गया, इसको आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं। तो आपका टेम्पलेट के ऊपर जैसे यहाँ पर एक टेम्पलेट ऑलरेडी दिया हुआ है तो ये टेम्पलेट आपको दिख, दिख रहा है आपको ऑलरेडी। इसके बाद आते हैं आपका सेव एज। सेव का मतलब होता है कैसे सेव करेंगे। इसके बाद आते हैं सेव एज। सेव एज जब भी करेंगे तो आप कैसे से आप जहाँ भी सेव करना चाहते हो उसका नाम दे सकते हैं, और ये किस एक्सटेंशन में सेव हो रहा है। जैसे ये इसका एक्सटेंशन क्या होता है लिब्रे ऑफिस में presentation का डॉट पी पी टी एक्स, तो इसका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन होता है ये। तो यहाँ पर आप सेव कर सकते हैं इसे। तो इसके बाद आते हैं, ये तो हो गया आपका सेव करने का तरीका। रिमोटली आप सेव कर सकते हैं कि दूसरे किसी के कंप्यूटर से आप सेव कर सकते हैं इसके ज़रिए। इसके बाद सेव ए कॉपी, मतलब एक कॉपी आपका सेव हो जाएगा, आप फिर उसके बाद एडिट कर सकते हो। इसके बाद आता है सेव ऑल का मतलब होता है पूरा कंप्लीटली आपका presentation सेव हो जाएगा।
इसके बाद आता है एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट आप किस में करना चाहते हैं, जैसे आप PDF में आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं इसे, आप अगर दूसरे में किसी में करना चाहते हैं जैसे बिटमैप में करना चाहते हैं, या फिर आप E M P, E M F में करना चाहते हैं, जी एफ, जीफ में करना चाहते हैं, आप अगर अगर फोटो में करना चाहते हैं तो यहाँ पर जे पी जी हो गया, पी एन जी हो गया, तो आप यहाँ पर अपना एक्सटेंशन जो भी आपको ज़रूरत है आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये हो गया एक्सटेंशन आपका। इसके बाद और क्या क्या इसमें आता है, जैसे एक्सपोर्ट का ये तरीका होता है, और एक क्या होता है जैसे आप डायरेक्टली एक्सपोर्ट एज PDF हो गया या फिर डायरेक्टली आपका PDF में आपका सेव होगा, तो ये एक तरीका होता है। इसके बाद आता है सेंड। भाई आप मेल के थ्रू आप सेंड कर सकते हैं या फिर मेल अटैच करके आप सेंड कर सकते हैं। प्रीव्यू इन ब्राउज़र, अगर ब्राउज़र में करेंगे तो आपका ब्राउज़र में दिखेगा कि आपका ब्राउज़र ओपन होने के बाद, जैसे यहाँ पर ओपन हो रहा है तो यहाँ देखिए आपका पूरा जो भी आपका बना हुआ है ये सारा चीज़ आपको दिख रहा है। तो ये आपका पूरा presentation को ब्राउज़र में दिखा रहा है। तो ये तरीका होता है यहाँ पर देखने का कि ब्राउज़र में ये आपको प्रीव्यू दिखा रहा है कि कैसे दिखेगा। इसके बाद आते हैं प्रिंट का ऑप्शन, कि जिसमें आपको प्रिंट करने का ऑप्शन यहाँ पर देगा कि आपको कैसे ये प्रिंट होगा, ये आपका प्रीव्यू है। आप ऑल स्लाइड अगर करना चाहते हैं तो ऑल साइड, अगर एक इवन और इवन अगर करना चाहते हैं मतलब आपका इवन नंबर में जो जितने नंबर है वो सारे आपका प्रिंट होगा। अगर ऑड नंबर में होगा तो फिर ऑड नंबर में होगा। अगर पेज में अगर पेज साइज अगर देखना चाहते हैं तो फिर अगर इसको चेंज कर सकते हैं, ऑटोमेटिक कर सकते हैं, पोर्ट्रेट कर सकते हैं या फिर लैंडस्केप में कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं आपको कि आप कैसे प्रिंट अगर करना चाहते हैं इसको तो प्रिंट कर सकते हैं इसमें। तो इसके बाद आते हैं आपका प्रिंटर सेटिंग, कि आप प्रिंटर को सेट कैसे करते हैं। जहाँ पर आपका प्रिंट करने के लिए आपको जो भी आपका प्रिंटर सेट किया हुआ रहेगा उस प्रिंटर में आप क्या करते हैं, सेट करते हैं और देन ओके करते हैं। हो सकता है कि आप प्रॉपर्टीज चेंज करने के बाद आपको ये दिखेगा, यहाँ पर इसलिए दिख रहा है क्योंकि अभी मेरा प्रिंटर इसमें कनेक्टेड नहीं है, नहीं तो आपको उसमें दिख जाता। तो ये आपका एचपी का जैसे मेरा यहाँ पर लिया हुआ था पहले, तो इसलिए आपको इसी का नाम दिखा रहा है। अगर जो भी आपका प्रिंटर कनेक्ट रहेगा उस प्रिंटर से आपका प्रिंट हो जाएगा ये। तो ये प्रिंट करने का तरीका होता है आपका। तो इसके बाद ये तो हो गया। इसके बाद आता है आपका प्रॉपर्टीज़। यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ का मतलब जो भी आपने बनाया है उसका प्रॉपर्टीज़ आपको देगा, कहाँ पर आपने रखे हैं, का किस जगह पे इसका लोकेशन है, इसका फाइल का साइज़ क्या है, कब ये क्रिएट हुआ था, कब मॉडिफाई हुआ था, किनके नाम का है, कौन ये जो फाइल है इसको कौन बनाया है, इसका डिस्क्रिप्शन, टाइटल, सारा चीज़, मतलब इसको टोटल आप अगर इसको अगर सिक्योरिटी में रखना चाहते हैं तो अगर इसको ओपन और रीड ओनली कर देते तो ये कोई भी डिलीट नहीं कर सकता है। तो ये इसका ये सिक्योरिटी हो गया। इसके बाद इसका फॉन्ट हो गया, चेंज नहीं कर सकता, या फिर अगर आप कोई दूसरा फॉन्ट लाना चाहते हैं तो दूसरा फॉन्ट दे सकते हैं इसमें, दूसरा इसमें टाइप से आप लिख सकते हैं। तो ये तरीका होता है। इसके बाद आते हैं डिजिटल सिग्नेचर में कि डिजिटल कैसे आप सिग्नेचर कर सकते हैं, इसमें साइन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर नेम देके जो भी आप अपना नाम देके सेव कर सकते हैं तो उसी नाम पे उसका फाइल का नेम आ जाएगा। ये होता है डिजिटल सिग्नेचर। तो डिजिटल सिग्नेचर में पहले आपको पहले साइन करना होगा डॉक्यूमेंट में, उसके बाद आप सेव कर सकते हो। तो ये आपका डिजिटल सिग्नेचर हो गया। इसके बाद ये तो हो गया आप, इसके बाद है एग्जिट लिब्रे ऑफिस कि आप यहाँ से एग्जिट कर सकते हो पूरे आप एप्लीकेशन से। तो ये था आपका file menu और आपका home menu, और मैंने आपको कम्प्लीटली बताने का ट्राई किया। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।